आपका स्वागत है और आज हम बनाएंगे वेजी देवेस रोल जो खाने बहुत टेश्टी होता है और हिल्दी भी होता है रवास्वी की इंडिलेस रेस्पी को सब्सक्राइब किजिए और सब्सक्राइब मुगर लिपने होए बेल आइकन को जरूर दबाए इससे यह होगा जो भी देश्टी देवेस रोल जाएगे तो आज यह बनाते हैं वेजी देवेस रोल इसी बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप रिफाइन क्लॉर मैदा आधा चमच सोया सॉस एक चमच रेट चिली सॉस आधा चमच जीरा नमक साधन सार आधा चमच धन्या पाउडर एक च Nepкрет साथाई चमच करम मसाला पाउर क्ला चार से पांच पिंच मैंने सारी चीजों के रखे मिर्च जाए चाहरा contemporary बानलु और इसे चोड़ों चुट़ों चुटों में काट भी सकते हैं तो आलु उबली हुई आलू है मैंने इसे चील कर और मैस करके रख लिया है एक बड़ा चम्मच तेल और एक चम्मच घी ये देशी घी है सबसे पहले इसे पनाने के लिए हम इसका आटा तयार करेंगे एक बड़ा बावल ले लेंगे और कोई बर्तन लिस्त में आपको आटा गूतना है इसके अंदर हम मैदा डाल देंगे और इसके इंदर एक चम्मच घी डालेंगे इसे अच्छी तरीके से हाथ से मिक्स कर देंगे मैंने आटे के अंदर अच्छी तरीके से घी को मिक्स कर दिया है अब इसके अंदर हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका सब्सक्त दो तयार करेंगे थोड़ा थोड़ा पानी हमें डालना है इसमें इससे आटा हम चितरी के से थीक है कि साथ इसे हम लपीट करके और इसे दस मिनिट के लिए हम रख देंगे और आठा हमारे जब तक स्ट्रेट होता है हम इसके अदर भरने के लिए स्टिपिंग को तयार करेंगे मैंने गेस अन कर दिया है गेस पर मैंने कड़ाई रखा है इसके अंदर हम तेल डाल देंगे तेल हमारा गरम हो जाएगा फिर इसके अंदर जीरा डालेगे और इसे हलका गुलाबी होने तब भूल लेंगे क्यरा हमारा ब्राऊन हो चुका है इसके अंदर अरी मिलस पियाज पावडर जीरा पावडर गरम मसाला और हल्दी इसके अंदर मिक्स कर देंगे कर अब कुछ वहरू है का सभूनचै यदि के आनकि उसके अंदर सब्लसक्ट्रख को दाल की मेंदर है कि अंदर नमक दालनेंगे कि नमक हमीं इस दमन साथ डाल ना दालना है लु το यारे चमस्ट नमा पीपाइल, जीन के निएस के निरूआ सुआए निएस सुआए सॉस ताल देंगे अच्छिक सॉस को भी डाल देंगे इसके अंदर अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे इसके अंदर कुपले और मैस के ज़रे आलो को भी बडालेंगे इसके मिला देंगे अच्छी तरीके से अच्छी तरीके से त्यार है इसमें से थोड़ा सा अच्छी तरीके से त्यार है मैंने सारी लोगी तोड़का तयार कर लिए है अब इसे हम बेलेंगे बेलने के लिए एक लोगी को मुठाएंगे इसे बोल करेंगे इसे हलका सा दबा लेंगे और चकले पर अलका सा घी लगाएंगे और इसे हम पतला बेल लेंगे इस तरीके से हम इसे बेल कर तयार करना है और यह मूटा नहीं होना चाहिए ना पतला है यह ना बहुत पतला हो ना बहुत मोटा इस तरीके से सारी पूरियों को बेल कर तयार कर लेंगे इस तरीके से मैंने रोल बनाने के लिए सारी पूरिया बेल कर तयार कर ली है अब इसे हम सेखेंगे सेखने के लिए मैंने गैस पर तावर रखा है और गैस को मैंने आन कर दिया है इसके ऊपर थोड़ा सा घी लगा देंगे पुरी लगा देंगे, इसके उपर एक पुरी इंडाल देंगे, इसे हमें ज्यादा नहीं सेखना है, हलका से सेखेंगे, तवा गर्म हो जाने के बाद आज को हमें धीमा ही रखना है, इसे हमें चेक करेंगे, हलका साथ, पकाएंगे, इसे हम पलट देंगे, और इसे भी हलका सा, इसे तरीकी से सेखेंगे, आज हमें इसे और ज्यादा नहीं पकाना है, इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे, यह सारे रोटियों को सेख कर रखेंगे तैयंसे पथीलगा समिल सभी लगाएंगे ऑ ऊप जिए ऊप इस सरे ही सेख कर त्यार अहीं सेख कर देंगे उसे उसे ही निकाल कर दो इस टाथिक से शारी रोटियास हetes कर दो है अब इसके अंदर हम श्टपिंग को भरेंगे, यह मैंने सारे सब्चियों और आलू को प्राइ करके तयार किया है, इसके अंदर सब्चियों आप अपने मन पसंद डाल सकते हैं, मैंने आलू डाला है, अगर आपको आलू ना पसंद हो तो मत डालिए, आलू बच्चे जादा पसंद करते हैं, अगर इसे मिला कर भर देंगे, तो आलू के साथ उन्हें हरे सब्ची भी खाने तो मिल जाएगा, और उससे बहुत प्रें़ से खाएंगे, इस तरीकी से में मिष्टर पिंगो डालना है, इस तरीकी इसे से रोल करना है, कि अपने сос भी साइट से इसान मुंड देंगे इससाइड से भी से मूड़ेंगे अब इसका रोल बना लेंगे इस त्रीके से कि आई कि अई नतली तरीके सारे रोल हम बना कर त्यार कर लेंगे सारे रूल्स मैंने बना कर त्यार कर दिया है अब इसे हम सेखेंगे तरे पर हम थोड़ा सा घी लगा देंगे घी लगाने के बाद हम सारे रूल्स को तरे पर रख देंगे और इसे हलका सशीख जाने के पाद में पलट कर और भीछे साइड में हलका से शेख लेंगे इसे हम पलट देंगे और इसे साईड में भी हम सेख लेंगे और यह रूल हमारा दोनों तरफ से सेख चुपा है और इवाइस को बंद कर देंगे इसे हमें ज्यादा नहीं सेखना है इसे प्रेट मी निकाल लेंगे सारे रूल हमारे सेख कर त्यार हो गये हैं एक रूल को हम काट कर देखेंगे कर देखें इस तरीके से इतनी अच्छी लग रही है स्टफिंग और यह खाने में भी बहुत टेश्टी लगता है आप इसे ज़रूर ट्राइए कीजिए आप सुभी के नास्ते में बच्चों को टिफिंड में पिर सामके टाइम जब आपकी इक्छा हो इसे बना कर खा सकते है इसे बनाना बहुत आसान है और एक खाने में बहुत टेश्टी लगता है अगर आपको मेरी रेस्पी बसंद आती है तो अपने कमेंट हमें ज़रूर दीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए फिर इक नए रेस्पी के साथ आप से फिर सिंबला कात होगी तब तक के लिए ध